जोटे बच्चे घर में किस तरीके से योग करें जिससे उनका मन पढ़ाई में लगे खेल कूद में लगे स्वास्त भी बहतर हो इस कॉंसेप्ट के साथ रीवा के केंद्री विद्याले एक में योगा का एक विशाल कारिकम आईजित की अगया देखिए किस तरीके से योग गुरू प्रदीप ने बच्चों को योग सिखाया बिलकुल आसान तरीके से रुकना नहीं है जुखना नहीं जो जुख घया हो रुक घया अप्री बन्नाफों से शिर्फ अलुबहों करेंगे मैं सोस करेंगें कि जो हम स्वास अंदर भरते हैं तो हमारे फेपड़े कैसे फूलते हैं जब हम स्वास को बाहर छोड़ते हैं तो फेफड़े कैसे सिकुड़ते हैं लंपी गेहरी स्वार्ण अलोफों की केहने हमारे शरीर में कैसे अंदर प्रवेश कर रहे हैं और हम कैसे पुरी तरह से स्वास्थ हो रहे हैं बुलकुल वाडिक दम स्टेज मन बिलकुल शान, चेहरे में हल्की मुश्काल लंबी गेहरी स्वासों के साथ मन को बिलकुल इस्थे रखे गेहरी लंबी स्वास सिर्फ सांख पर स्वास के क्रिया यह ध्यान जो है योग की सातवी वस्था है योग के आठंग बताएगे हैं जिसे हमारा धार्ण, ध्यान और समाधिय ध्यान हमारा जो है सातवी नमबर पर याता है बहुत कठी पक्रिया है दो मिनट से तीन बन तक हम आखे बंद करके इस्थे नहीं बैठ सकते हैं तो यह शरीर में हलचा सुग हो जाती है सबसे ज़्यादा आज के समय में लोग करोना काल की पार सर्फ मानसिक तॉप पर ज़्यादा लोग परिशान हुए है लोग कर नीद नहीं आती है नीद की घोलिया खानी पड़ते हैं तनाव में रहते हैं प्रिपी हाई होता है रेप्रेशन में रहते हैं तरह तरह की समस्याएं लोग को आती है अगर हम दो से तीन में तक परड़े सुबह और साम इस ध्यान की प्रट्विया को करने का अगर प्रयास करते हैं तो हम पूरी तरह से एकड़म रिलाक्स रहते हैं स्वेस्ट रहते हैं आखे बंद करते हुए दुन हाथों को उपर उठाइए और आपस में अच्छे से घर्षन करिए रगण करिए पुरी तरह से अच्छे से गर्म करिए जो ते आओ और हाथों को रगण करिए और गर्म गर्म उश्माओं के द्वारा आँखों के उपर इसपस कराईए सर्थ धिरे से आँखों के उपर हाथों को रगण करिए और धिरे से आँखों को खोल दीजिए किसी को कोई दिक्त तो नहीं होई ना पैटने में अच्छा लग रहा था अब हम लोग करेंगे ध्रामधी प्राड़याम बहुत ही अध्वूत प्राड़याम है जिन लोगा मेमोरी पावर बहुत वीक रहता है पर्णे में मन नहीं लगता है यादा सच्छी ने रहती पर्फे आख नहीं बंद करेंगे दो उंगलियां ना मस्तक के उपर रखेंगे तीन वार कुम गुनाना है भावरे जैसे इसके बाद तीन वार करने के बाद तीन वार वों कॉचर्ण करना है फिर मौन सब्सक्राइब ख्रोपिद को खिर नहीं बंद खिर नहीं तुरु हाथ को अप्तस करिए अपने नेपे रखे दुरु हाथ क्यान मुद्धा में आखे बिल्कुल पर करना सब्सक्राइब करना है और इसका अलग ही आपको रिजल्ट मिलेगा वहाथ इसके विडिक रिखेट है पर करना सब्सक्राइब करें इसके बाद हम लोग शिंगर जना भी करेंगी हाथ से असन करेंगी फिर सवाप्रूप करते हैं और जीप को पुरी तरह से बाहर निकालेंगे सभी लोग एक साथ वाइट टागर सफारी तक आप लोग की आवाज पहुचने से ठीक है ना चलिए जीप को बाहर करें सभी लोग और एक साथ से जैसे आवाज निकालने हैं ठीक है चलिए शुरू करें बहुत धीरे आवाज आरे एक बार और एक बार और आप चलिए ऐसे गले में हलका मसाज कर लेजिए दोनों हाथ उपर उठाए लॉफिंग एक्सराइज करेंगे जुमते हुए हाथ से आसन खुलके हसना है क्या करना है हसना है तो दोनों हाथ उपर उठाते हुए एक बार और एक बार और एक बार और हाथ दोनों हाथ को पठ हुआए एक्कु प्रिस्टर करेंगे वन टू थ्री इस्टार्ट वान तू तू थ्री तो पाइट नाइन है और टे से एक्सराइज और ते आथों से दम रिर कर देंगे और ते से रिलाक्स तादा तरीम खबरों से जोड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकन दबाए और देखते रहें न्यूज नेटवर्क तुडे झाल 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 झाल